दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने एक नया शिगूफा छोड़ दिया है। इस बार उनका शिगूफा है कि वो दिल्ली के 23 लाख घरों में उनके कार्यकर्ता, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता पहुंच गए। पहुंच करके उन्होंने जानने की क्या कोशिश की, 23 लाख घरों में यह जानने की कोशिश की कि अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को, जो आपके नेशनल कन्वेनर भी हैं, आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को अगर enforcementdirectorate बुलाती है पूछताछ के लिए और पूछताछ के बाद उनको गिरफ्तार कर लेती है और उनको jail भेज दिया जाता है, तो वैसी स्थिति में दिल्ली का मुख्यमंत्री कौन होगा? अब हैरानी की बात यह है कि आम आदमी पार्टी ने कहा कि हम दिल्ली के 23 लाख घरों तक अप्रोच किया और उसमें 90 लाख लोगों से, 23 लाख घर और 90 लाख लोगों से ज्यादा से उन्होंने पूछताछ की। क्या पूछा कि अगर वो jail चले जाते हैं तो आम आदमी पार्टी को और मुख्यमंत्री केजरीवाल को क्या करना चाहिए। तो उनके survey में खुलासा हुआ कि 90 लाख लोग ये मान रहे हैं कि मुख्यमंत्री को jail जाना चाहिए, कोई बात नहीं है, लेकिन मुख्यमंत्री को इस्तीफा नहीं देना चाहिए और jail से ही सरकार चलानी चाहिए। इसका मतलब यह हुआ कि दिल्ली कैबिनेट की जो अब बैठक होगी, अगर मुख्यमंत्री jail जाते हैं, अगर दिल्ली में jail जाना है तो उनको तिहाड़ जाना पड़ेगा, क्योंकि तिहाड़ ही सबसे सुरक्षित और सबसे अच्छा jail भी है। वहां पे 4 स्टार, 5 स्टार, 3 स्टार, 2 स्टार हर तरह की फैसिलिटीज मौजूद है। ये एक राजनीतिक कैदी होंगे तो इनके लिए सुविधा भी अच्छी होगी। तो मुख्यमंत्री अगर jail जाते हैं तो दिल्ली सरकार के सभी निर्णय jail में लिए जाएंगे। और 90 लाख लोगों ने उन्हें कहा कि केजरीवाल अगर चाहें तो सरकार jail से ही चलाएं। इसका मतलब यह हुआ कि दिल्ली कैबिनेट की जितनी बैठक होगी वो jail में होगी, क्योंकि jail से बाहर तो मुख्यमंत्री आ नहीं सकते, तो सारे कैबिनेट मिनिस्टर को jail जाना पड़ेगा और वहीं पर कैबिनेट की मीटिंग होगी, वहीं पर फैसले लिए जाएंगे। अगर किसी अधिकारी को कोई सिग्नेचर चाहिए मुख्यमंत्री का, तो चाहे चीफ सेक्रेटरी हो या डिप्टी सेक्रेटरी हो या अलग-अलग मंत्रालय के सेक्रेटरीज हों और एडिशनल सेक्रेटरीज हों, ज्वाइंट सेक्रेटरीज हों, सबको क्या करना पड़ेगा? तिहाड़ jail जाना पड़ेगा और तिहाड़ jail जाकर के ही मुख्यमंत्री का आदेश लेना पड़ेगा। और इसके लिए दिल्ली की 90 लाख जनता ने उन्हें हां कह दिया है। अब देखिए, अभी केजरीवाल जी को फिर एक समन है। बहुत लोगों को, राजनीतिक पार्टी के बहुत सारे नेताओं को सम्मन है और इसी जनवरी माह में सबको सम्मन का सामना करना पड़ेगा।
भोलानाथ का ब्रश कटर एक बैटरी चालित मशीन है, जिसका चार्जिंग समय तीन दशमलव पाँच घंटे है। यह छह से आठ घंटे के प्रभावशाली संचालन समय का दावा करता है, जिससे यह एक बार चार्ज करने पर 16,000 वर्ग फुट गेहूं या चावल के खेतों को कुशलतापूर्वक काट सकता है, जबकि इसका पेट्रोल समकक्ष व्यक्ति उसी कार्य के लिए एक हजार रुपये मूल्य का पेट्रोल खर्च करता है।